भाई ये तीनों फ़ोन हैं वीवो के, अभी आपके सामने अभी प्रॉपर चालू हो रहे हैं, अभी चालू होने दो। जैसे ये मैंने चालू किया, इसमें भी पासकोड हमने लगा रखा है, ये है जीरो जीरो उसका पासकोड, और ये है वीवो का, इसका पासकोड हमें पता नहीं है कि इसका पासकोड क्या है, ठीक है। ये हमारा चालू हो रहा, इसके अंदर हमने कोई लॉक नहीं लगा रखा। ये तीन फ़ोन वो फ़ोन है जो मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा रनिंग है, जो हमारी दुकानों से वापसी जा रहे हैं। राम राम जी, कैसे हो आप सब? और सुनाओ, घर पे सब ठीक ठाक हैं? तो भाई ये वीडियो जो होने वाली थी सिर्फ ऐप वाले भाइयों के लिए, जिन्होंने हमारा ऐप सब्सक्रिप्शन ले रखा, परचेज कर रखी है ऐप, उनके लिए ये वीडियो होने वाली थी। लेकिन मैंने सोचा कि ये नॉलेज सबको होना चाहिए। अगर हम इन फ़ोनों को अनलॉक करके दिखाएंगे तो वो हम दिखाएंगे कि अपनी ऐप पे कि किस तरीका से इन फ़ोनों को अनलॉक करना है, वन बाय वन करके हम बताते। जैसे अभी मार्केट में ऑल MTK CPU वाले जितने भी वर्जन हैं, जितने भी MTK वाले हैं, सब में यही इशू आ रहा कि फ़ोन अनलॉक नहीं हो रहा। अनलॉक टूल डेड कर रहा था, लेकिन अनलॉक टूल से लोग वागों ने फिलहाल की डेट में बंद कर दिया अनलॉक करना। अगर आप UMT से या किसी और टूल से करोगे तो फ़ोन डेड नहीं होगा, वो सेफ बचा रहेगा। आप उस पर कुछ भी ट्राई करके देख सकते हो, ठीक है। अब देखो, सबसे बड़ी बात ये है कि हम कोई भी चीज़ आपको बताते हैं, समझाते हैं, उसमें देखो मैं एक परिवार की तरह आपको बताता हूँ, कोई भी चीज़ हो अच्छी तरीका से बताऊँ, क्योंकि जो उसमें पूरी नॉलेज हो कि किस तरीका से वो काम करना, वो काम करना सही रहेगा कि नहीं रहेगा, अगर करोगे फायदा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, अगर आपने वो काम कर दिया कभी उल्टा नुकसान हो जाए, वो काम मैं नहीं करता। जो प्रॉपर चीज होती है वो ही चीज मैं आपको देता हूं, ठीक है। अगर किसी भाई ने हमारा ऐप का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो परचेज कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई, उस पर हम बहुत सारी चीजें देंगे बना के। लेकिन कुछ भाई ऐसे हैं, अभी मैं उनके कमेंट पढ़ रहा था, ऐप वाले भाइयों के कमेंट पढ़ रहा था, वो बोल रहे थे हमारे हमारे साथ में MaiThil भाई ने धोखा कर दिया, हमारे साथ फ्रॉड हो गया, हमारे साथ में। अरे भाई मेरे को ये बताओ, अगर मेरे को ऐसा काम करना ही होता तो यार मैं आज इतने बड़े लेवल पे थोड़ी पहुंचता। आपकी मेहरबानी से ही पहुंचा हूं मैं, आज इतने बड़े लेवल पे पहुंचा हूं। तो पहली बात तो अपने दिमाग से ये ख्याल या कोई आपके दिमाग में कोई और बात आती हो कि अजय भैया हमारे साथ धोखा कर देगा, भाई आज तक कभी सोचा नहीं है और ना करूंगा जब तक जिंदा हूं जब तक। अगर मर गया तो कुछ कह नहीं सकता। देखो दुनिया क्या क्या कर जाती है, वो काम हमें नहीं करना यार। बदनाम बदनामी से हमें बहुत डर लगता है यार। मेरे पास हर चीज की, मतलब हर चीज से शौक मौज है मेरे पास में, मैं फिर फ्रॉड करके क्या करूंगा मैं आपके साथ में, ये चीज बताओ क्यों करूंगा फ्रॉड।
आपकी कृपया से पैसा, दौलत, बीवी, बच्चे सब कुछ है मेरे पास में, पर क्यों मैं फ्रॉड करूंगा आपके साथ में? कुछ नहीं यार, ये ख्याल दिमाग से निकाल दो। ऐप पे वीडियो इस वजह से नहीं आ रही। अरे यार कोई भी चीज जब मैं आपको बना रहा हूं, बता रहा हूं, समझा रहा हूं, मैं टीचर हूं एक तरीका से। अगर मैं टीचर ही होके गलत पढ़ाऊंगा तो फिर मेरी क्या रहा, कुछ नहीं। तो कोई भी चीज है प्रॉपर नॉलेज के साथ में होनी चाहिए, जो आपको बेनिफिट मिलेगा आपको। ये बात मैं आपको दिल से बता रहा हूं, ठीक है। तो ऐसे ख्याल दिमाग से निकाल देना अपने से। तो सिंपल सी बात, आ जाते हैं हम अपने टॉपिक पे। भाई वीवो के फोन डेड क्यों हो रहे हैं आखिर, या वो अनलॉक क्यों नहीं हो रहे? सिंपल सी बात है ये कि हमें वीवो के फोन अनलॉक करने हैं, वो अनलॉक नहीं हो रहे। अगर अनलॉक कर भी रहे हैं तो वो डेड हो रहे हैं। अगर डेड हो गए तो ऑन कैसे करेंगे? अगर वो फोन में लॉक लगा हुआ तो उसे अनलॉक कैसे करेंगे? तो उसी टॉपिक पे आज ये वीडियो, प्रॉपर वीडियो, ठीक है। तो देखो भाई, सबसे पहले समझ लो कि वीवो ने अपनी सिक्योरिटी बढ़ा दी है, मतलब अपडेट कर दी है। अगर आपके पास आपकी दुकान पे कोई फोन आता, कोई भी किसी ब्रांड का, सबसे ज्यादा कौन सा मॉडल चल रहा, सबसे ज्यादा चल रहा है आपका Y12 और Y15 और आपका Y19, ठीक है, ये वाई वाली सीरीज। और मैं आपको बता दूं कौन कौन से मैंने लिख रखे हैं, थोड़ा ऐसा दिमाग है ना यार, भूल जाता हूं मैं, ठीक है। ये देखो मैं आपको बता रहा था, ये Y12 हो गया, Y15, Y17 हो गया, ठीक है, और Y30 हो गया आपका, Y30 हो गया, और Y71 हो गया, V9 हो गया, V7 हो गया, V7 plus भी है इसी के अंदर, ठीक है ये, और Y90 और Y91, आई भी हो सकता है, इसमें दो आते हैं, इक्यानवे, एक क्वालकॉम सीपीयू वाला, एक MTK CPU वाला, ध्यान रखना आप अपना, ठीक है। और इक्यानवे सी, ये मॉडल हैं, ये मॉडल हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये नौ दस मॉडल हैं। और भी कुछ मॉडल हैं जो एक्स सीरीज के हैं, एक्स सीरीज मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ये अब इनका तरीका क्या अनलॉक करने का, भैया इनका तरीका वही है जो आप पहले से ही करते आ रहे हो। सिंपल सा तरीका कि फोन को पहले बीटा मोड में ले जाओ और उसके बाद में फैक्ट्री रीसेट कर दो, सेव फॉर्मेट कर दो, वीवो फॉर्मेट कर दो, किसी भी टूल से कर दो, ठीक है। जब से इनकी सिक्योरिटी बढ़ी है, जब से इनकी सिक्योरिटी बढ़ी है तो आप किसी भी टूल से ट्राई करोगे फोन फील्ड हो जाएगा। अगर अनलॉक टूल से करोगे तो डेड हो जाएगा। अनलॉक टूल क्या करेगा, सबसे ज्यादा Y12, Y15, Y17 इसको डेड कर रहा, डेड कर रहा सबसे ज्यादा इसको। अनलॉक टूल को छोड़ के, फिलहाल वीवो के मामले में अनलॉक टूल को छोड़ के आप MTK से ट्राई करो और उस पर स्पेशल लिखा आ जाता है कि न्यू फर्मवेयर, ठीक है।
उसके अंदर स्पेशल ये लिखा जाता है कि न्यू फर्मवेयर। अगर आप यूएमटी से ट्राई करोगे किसी भी फोन को एमटी के, और ये एमटी के अंदर जो सीपीयू ना, ये वाले सीपीयू, ये वाले, एक मिनट, ये वाला सीपीयू देखो सड़सठ पैंसठ है, सड़सठ बासठ है, सड़सठ अड़सठ, ये तीन सीपीयू सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा हमारे वीवो के एमटी के सीपीयू में सबसे ज्यादा अपडेट है, ठीक है। तो इन्हीं चीजों को ध्यान रखना आपको। और आप चाहते हो कि भैया नहीं, हमें दुकान से कस्टमर को नहीं भेजना, हमें वापसी, हमें तो फोन Unlock करना, तो भैया कस्टमर को मना लो। अगर कस्टमर उस तरीका से आपको पैसा दे तो भैया ऑनलाइन एजेंट हैं, उनसे कांटेक्ट कर लो, चाहे तो टीएफएम टूल से करा लो। बताओ अगर इतना पैसा कस्टमर दे सकता तो काम कर लो, वरना रहने दो, ठीक है। अब ये हो गया कि सर ये हम Unlock कर रहे हैं और डेड भी कर रहे हैं, हमें चालू भी करना। तो भाई देखो, ऐसा मैंने सिंपल सा ऐप जो अपना बनाया है वो ऐप इसी पर्पज से बनाया कि हम उस पे Private Video डालेंगे। Private Video क्यों डालेंगे? क्योंकि हमें यूट्यूब से लगता है डर, जो हम इतने आज इतने सब्सक्राइबर पहुंचे हैं, आपकी मेहनत हुई है, आपने हमें सब्सक्राइब करके रखा, क्योंकि वो जो हमारी मेहनत एक ही झटके में खत्म हो सकती है। तो हमने ऐप सिर्फ इस वजह से बनाई। और हमने उसका पैसा क्यों रखा? उसका पैसा सिर्फ इसलिए रखा है जिसको जरूरत है वो ही उस ऐप को परचेज करेगा, जिसको जरूरत नहीं है वो ऐप परचेज नहीं करेगा। अगर मैं उस ऐप को फ्री रख देता तो वो कचरा हो जाता, कचरा एरा गहरा आया आके चला गया, उसने क्या किया क्या नहीं किया, रखा नहीं रखा, तो बस। तो हम इसमें एक टीम भी बना रहे हैं, हमने एक ग्रुप बना भी दिया है जिन्होंने हमारी ऐप परचेज कर ली है। टेलीग्राम का तो उनका मेंशन हो चुका था, लेकिन मैंने टेलीग्राम मना कर दिया कि टेलीग्राम नहीं रखना, व्हाट्सअप हर कोई बंदा यूज करता है तो व्हाट्सअप ही हम रखेंगे। आने वाले टाइम में नेक्स्ट अपडेट में अपनी ऐप में व्हाट्सअप ग्रुप बना दिया हमने, कुछ बंदे जोड़ भी दिए उसमें, सबकी डिटेल मेरे पास है जिन्होंने हमारी ऐप परचेज की है, सारी डिटेल है हमारे पास में, ठीक है। तो अब चाहे तो मैं ऐसे करूंगा, जिन्होंने ऐप परचेज की है मेरे को, उनको मैं टेक्स्ट मैसेज करूंगा, उनके नंबर है मेरे पास में, टेक्स्ट मैसेज करूंगा, वो ज्वाइन हो जाएंगे। और जिन्होंने हमारी ऐप परचेज नहीं की है तो वो ग्रुप उनके लिए नहीं रहेगा, वो सिर्फ व्हाट्सएप ग्रुप उन्हीं के लिए रहेगा और उसमें दो तीन बंदे एडमिन रहेंगे जो आपको सॉफ्टवेयर से रिलेटिव, सिर्फ सॉफ्टवेयर से रिलेटिव किसी चीज में फंसते तो वो आपको वो चीज बता देंगे। और हमारा ऐप का मोटिव काम यही है कि हम उसमें कुछ ना कुछ जो Private Video जो हम यूट्यूब पे करके नहीं दिखाते वो चीज हम डालेंगे, सिर्फ वो, ठीक है। बाकी जो अदर चीज है बाकी हम यूट्यूब पे दिखा सकते हैं। वो जो पेमेंट ले रहे हैं ना वो कोई ज्यादा कॉस्ट नहीं है आपसे, जो एक सौ उनचास रुपए ले रहे हो कोई ज्यादा पेमेंट नहीं है। अगर आपने उस ऐप के थ्रू एक दो फोन रिपेयर कर लिए तो उसके आपका पैसा वसूल हो गया। और हर मंथली आपको वन फोर्टी नाइन रुपये देना पड़ेगा। जो इंटरेस्टेड होंगे भैया, जिनको थोड़ी नॉलेज चाहिए होगी तो वो तो भैया ज्वाइन करेंगे, और जो बोलते हैं कि हम आप अपग्रेड हैं या वो हैं वो हैं, तो भैया वो बेशक ज्वाइन मत करना और आपको जैसा अच्छा लगे ऐसा कर लेना, ठीक है। तो देखो मैंने ना वो फोन भी सिर्फ ये जो वीडियो ना डिले क्यों हो रहा था, एक मिनट, जो हमारा वीडियो ना वो डिले क्यों हो रहा था, वो डिले इस वजह से हो रहा था। ये देखो ये कौन सा मॉडल है, Y12, Y15, Y17, इसे कुछ भी मान सकते हो आप इसे, ठीक है। ये वीवो का। और ये कौन सा मॉडल है, कौन सा मॉडल है, ठीक है, Y19 है ये मॉडल, ठीक है। ये भी MTK CPU, ये इसमें लॉक लगा हुआ। ये कौन सा, वन एस, वन एस, ठीक है, वीवो का वन एस। ये सारे के सारे फोन चालू हैं भाई, हम इन पे सब तरीका, जितने इंडिया के अंदर टूल है ना, जितने भी टूल है इंडिया के अंदर, नए ते नए पुराने तो पुराने, एक टी एफ एम है छोड़ के, सबसे ट्राई कर रहे हैं किस तरीका से करते हैं। मैं चाहता हूं आपको सिर्फ यूएसबी वाला काम, फोन खोलना ना पड़े, हमें सिर्फ यूएसबी की तर, तरीका से काम हो जाए, उस तरीका से मैं चाह रहा हूं। नहीं तो भैया बहुत सारी वीडियो हैं ऐसी जिनमें हम फोन को खोलेंगे और वो काम करेंगे और सिंपल सा कर देंगे, ठीक है। अभी कुछ भाइयों को एमटी की मतलब वीवो की वीवो की फ्लैशिंग के बारे में नहीं पता कि वीवो के फोनों को फ्लैश कैसे किया जाता, उसका ही नहीं पता। वो बताएंगे हम अपनी ऐप में कि किस तरीका से उस चीज को करेंगे। बाकी हो सकता है कि ये फ्लैशिंग हम चैनल पे भी दिखा दें, सब मतलब जो चीज में हमें खतरा लग रहा है ना उस चीज को हम ऐप पे प्रोवाइड कर रहे हैं। सिर्फ हमारा काम ये है, चाहे महीने में हम चार वीडियो दें, चाहे दस वीडियो दें, चाहे पर डे एक वीडियो दें, लेकिन आपको ऐप में ज्वाइन कर दिया ना, आपका नुकसान नहीं होने देंगे, ये हमारी गारंटी है, ठीक है। तो ये फोन है, अगर इन फोनों को अनलॉक देखना चाहते हो, अनलॉक देखना चाहते हो तो भाई हमारी ऐप पे शिफ्ट हो जाओ, ठीक है, ज्वाइन कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। ये तो हो गया हमारा। अब भैया इन फोनों को चाहे तो टी एफ एम टूल से ट्राई करके देख लो, अगर टी एफ एम टूल से ट्राई नहीं करना चाहते तो भैया कस्टमर को सेट को वापसी दे दो, और नहीं तो अनलॉक टूल से डेड कर लो। हम चाहते हैं कि आपको अच्छी नॉलेज दें, अच्छी वो मिले। अब एक चीज सोचो, सोचो नहीं बताता हूं मैं आपको कि जो हमारे जो ये सिक्योरिटी पैच अपडेट हुई है सबके, अब आप कुछ हर कोई बंदे का फोन सिक्योरिटी पैच अपडेट नहीं हुआ, बहुत से बंदे नहीं करते, उनके पास इतना नेट नहीं है, वो सिर्फ इतना यूज में रखते हैं कि कॉलिंग और बातचीत के लिए। अगर आपकी दुकान पे ऐसा भी हो सकता है कि पुराना मॉडल आया हो जिसके अंदर टेन वर्जन हो, ठीक है, नाइन वर्जन हो, वो सिंपल सा वॉल्यूम डाउन और अप करके हार्ड रीसेट हो जाएगा। एफ आर पी के लिए FRP के लिए हाथ से सबसे बेस्ट तरीका, हाथ से ट्राई करो, सब हो जाएगा, ठीक है। तो भाई घबराने की कोई बात नहीं है। ये ये जो मेरे पास ये फ़ोन है, इनका फुल वीडियो हमारी ऐप पे आ जाएगी, किस तरीका से फ़ोन को फ्लैश करते हैं, किस तरीका से FRP रिमूव करते हैं और किस तरीका से हम ये फ़ोन अनलॉक करके दिखाएंगे। सबसे बड़ा मसला ये है, सभी मसला, ये बम्बई का वर्ड है मसला, Y12, Y15, Y17, ये सभी भाइयों इस वाले मॉडल को रिटर्न कर रहे हैं या डेड कर रहे हैं या उसे कर ही नहीं रहे। तो इसका फुल वीडियो आ जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं है। और जो ये पहले हम क्या करते थे, पहले हम वीटा मतलब वीटा मोड में ले जाते थे हम उसे, तो उसके बाद में उसे अनलॉक कर देते थे, लेकिन अब वो सिक्योरिटी पैच हो गया तो वो अब नहीं हो रहा। तो वीवो वाले ने क्या किया, जो हमारा यूजर डाटा फाइल होता वो दूसरे फोल्डर में शिफ्ट कर दिया। अगर बाई चांस आपने गलती से यूजर डाटा डिलीट कर दिया तो फ़ोन गया आपका, ठीक है। वो डेड नहीं होता एक तरीका से, उसे फ़ोन को फ्लैश करोगे तो वो फ्लैश हो के ऑन हो जाएगा आपका, ऑन हो जाएगा, पर लेकिन बाद में सिक्योरिटी का प्रॉब्लम आएगा। तो ये कुछ चीज़ ऐसी हैं अंदर की जो आपको हमेशा समझनी चाहिए और आपको आना चाहिए। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में गए हो तो आप अपने जो इंस्टीट्यूट वाले सपोर्ट देते हैं उनसे कांटेक्ट करो कि हमारे फ़ोन जो भी हैं वीवो के, वो एक तरीक़ा से डेड भी हो रहे हैं और वो डेड भी नहीं हो रहे, वो ब्रो मोड में जा चले जाते हैं। लेकिन ब्रो मोड में बाहर निकलने के लिए एक फ़ाइल होती है जिसे हम एग्जिट करते हैं, वो फाइल हर किसी मॉडल की अलग अलग होती है। तो उसी तरीक़ा से अभी हम कुछ रिसर्च कर रहे हैं। पावर टूल की टीम से जो ऑनर हैं उनसे मेरी बात हुई थी और उन मैंने उनसे बोला कि अगर आपके टूल में थोड़ा और थोड़ा और मसाला आ जाए ना तो बहुत अच्छा लगेगा। मैं कि मसाला क्या, मैं कि मसाला ये जो वीवो के हम लोग परेशान हो रहे हैं वीवो को फ़ोन लेके, अगर आप उनकी अपडेट दे दें या किसी तरीक़ा से उसमें क्रेडिट का मैटर कर दें या कुछ बिना क्रेडिट के काम कर दें तो थोड़ा हमारे लिए बेनिफिट हो जाएगा। तो उनकी कोई टीम है, टीम का जो बंदा डबल जीरो से उनका नंबर स्टार्ट होता, मुझे नहीं पता कि वो कहाँ का, तो उनसे बात हुई है, चैट हुई है, मैंने वो सारे मॉडल सारे मॉडल जो हमारे थे, जो हमारे डैड हो रहे थे, वो सब लिख के उन्हें नोटिस कर दिया। उन्होंने बोला था कि वो हो किससे रहे हैं, मैंने बोला कि वो TFM टूल से हो रहे, क्रेडिट के थ्रू हो रहे, सर्विस के थ्रू। तो वो उन्होंने एक जवाब दिया, कमिंग सून न्यू अपडेट, ठीक है। तो अभी मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि <laughs> लाइट आ नहीं रही है सुबह से और इन्वर्टर का जो बैकअप था वो ख़त्म हो गया, पैनल का बहुत लोड होता वो बंद हो गया। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में या मिलेंगे अपनी ऐप पे। ऐप पे अब फाइनल ही हम जितने भी ये तीन फ़ोन है, फाइनल हम तीन फ़ोनों की फाइनल वीडियो बना के अपलोड कर देते हैं, कैसे अनलॉक होता, किस तरीक़ा से हमें करना और किस तरीक़ा से हमें फ़ोन को फ्लैश करना या किस तरीक़ा से हमें फ़ोन को डेड नहीं करना, हमें ब्रोम मोड से बाहर ला के उसे ऑन कर देना। तो ये चीज़ आपको समझनी है तो भाई हमारी ऐप पे जा सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।